जैसे केसिस बहुत सारे हो रहे हैं जिसमें गैर मुस्लिम लड़कियों को कनवर्ट करके इन कामों में लगाया जा रहा है तो ये भी आठीक आपके रिसर्च में शामिल होगा मैं ये जाना चाह रही थी कि ये सिर्फ केरल तक ही सीमित है या फिर कि आपको लगा कि देश के और भी जगाओं पर क्योंकि ममता बैनर जी अगर बिंगॉल फाइल्स की बात कर रही है और वहाँ पर बैन उन्होंने कर दिया है तो आपको लगता है कि कहीं और भी तार जुड़े हुए हैं अफकोर्श आतार जुरे हुए हैं हमारे पास मतलब जब मैं किरल में काम कर रहा था मैं मैंगलोर में भी ये काम कर रहते हैं और मैंगलोर का 17,000 लड़किया अगर नमबर देंगे तो आप लोग पिर सवाल करेंगे ये नमबर की ऑथेंटिसिटी कहा है मैं विल्कुल सवाल नहीं कर रही हूँ मैं तो देखकर आ रहे हूँ अपनी आग से आपकी मूवी तो मैंगलोर की 17,000 लड़किया लापता है अच्छा आपको ना मैडम एक चीज समझना परेगा कि लड़किया होता है जब ये रेडिकलाइज़ेशन होता है ना जो हमारी ओशालिनी के साथ हमने करेक्टर को अनलाइज करने के टाइज पे विशुलाइज किया था उनकी पहला पहला काम ये होता है कि उनको फैमिली से दूर कर लेना मतलब जब रेडिकलाइज़ेशन प्रसेस में एक जगा पर पहुचते हैं जब हमने रिसार्च कर रहे थे आपको बड़ी इंट्रेस्टिंग इंफॉर्मिशन दू केरल में दो ड्रग की सेंपल मिले थे हमें कैप्टागान एंफिटेमिन इंडिया में बैन है तो हमने जब लग्कियों को पुछे जो अभी शुती भी शुती करके एक लग्की जो आश्राबिंदा समाजम से काफी भोकाल आवाज है तो वो उसने इस ड्रग की जिकर किया था इबन गितानजली की पेरेंट्स भी हमारी जो साथ जो टेस्टिमनी दिये थे उरोंने ड्राक की जिकर किया था ये ड्राक की ट्रेल हमने साथी अरविया में जुगार किया मेरे पास हम लोग जब रिसार्च कर रहे थे साथी अरविया से जो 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 इंपोर्ट होता है उसके थुरू केरल कोर्ट में इस तरह की चीज ये राडिकलाइजेशन की जो एपिशन